हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे IND versus WI full stats plus info, यानी इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के बीच में जो T twenty international match number two खेला जाता दिखेगा। और उम्मीद करता हूं इस मैच में भी हम फर्स्ट मैच की तरह बहुत ही अच्छा करें और कुछ अच्छा ही करके इस मैच से निकलें। दोस्तों यहाँ आपको बताना चाहूँगा, जो लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हैं वो बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन से आप टेलीग्राम चैनल में आ जाओ, या फिर आप टॉप के कमेंट से जो सबसे ऊपर का कमेंट है वहां से टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। चले अभी हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैचेस वही हो रहे हैं ईडन गार्डन्स कोलकाता में, यही टी ट्वेंटी मैचेस आपको देखने को मिलेंगे। लास्ट टाइम जो आपको देखने को मिला हल्का सा स्पिन को सपोर्ट था, रन एज यूजुअल बन रहे थे और अगर इंडिया पहले बल्लेबाजी करती काफ़ी रन कर भी देती। यहाँ पे दोस्तों जो पिछला मैच हुआ 157 के वेस्ट इंडीज़ ने, इंडिया ने ईजिली चेस किया, 11 में से 6 विकेट स्पिन को, 5 फास्ट को। इससे पहले नवंबर 2021 में मैच हुआ था, वो भी इंडिया ने अच्छा स्कोर किया था। नवंबर 2018 में भी इंडिया ने इजी चेस वेस्ट इंडीज़ के आगे ही मारा था। ठीक है, ये कुछ आईपीएल में जो प्लेयर्स के स्टैट्स हैं इस वेन्यू पे वो मैंने लिखे हुए हैं, इंटरनेशनली भी और आईपीएल में भी। रोहित शर्मा का यहाँ पे स्कोर बहुत ज़्यादा अच्छा है, चाहे वो इनकी टी ट्वेंटी हंड्रेड यहाँ पे हो, चाहे दो सौ चौंसठ स्कोर जो ओडीआई में उन्होंने श्रीलंका के आगे आज तक का वनडे का हाईएस्ट स्कोर किया है, चाहे वो आईपीएल का रिकॉर्ड हो। ये बंदा ईडन गार्डन्स में बहुत अच्छा खेलता है। तो Rohit Sharma has a love affair with Eden Gardens, यहाँ पे काफ़ी अच्छा खेलते हैं। विराट भी कम नहीं है, इनका भी स्कोर अच्छा है। इनफैक्ट रिसेंट स्कोर्स इनके इस ग्राउंड पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, हालांकि पिछले मैच में उतना अच्छा नहीं किया सत्रह, बट वो होता रहता है। सूर्य कुमार की बात करें, इनका भी यहाँ पे देखोगे मैचेस बहुत है, तेईस मैच में टू फोर्टी फोर रन, बीस के एवरेज से। पहले कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम में थे, इसलिए यहाँ पे इनके ज़्यादा मैचेस हैं, इनका होम ग्राउंड था कोलकाता। पोलार्ड हैं, ठीक खेले हैं, ऋषभ पंत ठीक खेले हैं, ईशान किशन ने भी इस ग्राउंड पे ठीक किया है, सभी ने लगभग आप देखोगे तो ठीक ठाक किया है। बॉलिंग में कुलदीप यादव ने अच्छा किया है, बाईस मैच में इक्कीस विकेट यहाँ लिए हैं आईपीएल में, और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में यहाँ पे एक मैच में तीन विकेट। भुवनेश्वर ने आठ मैच में बारह विकेट, यूजी चहल सात में पाँच, शार्दुल दो में दो, हर्षल पटेल एक में दो, आपने देखा लास्ट मैच में भी दो विकेट लगे गए यहाँ पे, और जेसन होल्डर दो में एक। ये सब आईपीएल के यहाँ के स्टैट्स हैं। इंटरनेशनली आपने देखा कल भी जो मैच हुआ था इंडिया वेस्ट इंडीज़ का, उसमें क्या हुआ, ठीक है। सो हेड टू हेड में देख लेते हैं दोस्तों, मैंने अपडेट कर दिया है हेड टू हेड, ठीक है। आपस में जब दोनों टीम्स खेलती है, रोहित शर्मा का रिकॉर्ड तगड़ा है, तैंतालीस की एवरेज, सोलह मैचेस में एक हंड्रेड है, चार हाफ सेंचुरी है, जबकि विराट कोहली तेरह मैच में पाँच सौ अठारह रन, पाँच हाफ सेंचुरी है। Virat Kohli of the old is missing somehow, कुछ ना कुछ गलती हो रही है इनसे। थोड़ा तेज़ खेलने की कोशिश करें, नॉर्मली विराट कोहली वैसे करते नहीं है, जैसे अपनी जगह सिक्योर करना चाह रहे हो, कुछ प्रूव करना चाह रहे हो। Otherwise everybody knows what Virat Kohli is, हमें पता है वो रन मशीन है, लेकिन वो मशीन से अभी रन थोड़े से कम आ रहे हैं। Having said that, Virat Kohli को छोड़ना मत, सीवीसी करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा, लेकिन आप ग्रैंड लीग्स में ज़रूर ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में बहुत मन है तो वीसी ट्राई कर सकते हो, ठीक है।
कायरन पोलार्ड पंद्रह मैच में 316 रन, 35 की एवरेज से दो हाफ सेंचुरीज भी हैं। ऋषभ पंत 11 मैच में 230। निकोलस पुरान का मैंने आपको स्पेशली बोला था ग्रैंड लीग कैप्टन करने को, आप देख लो कितने पॉइंट देके गए हैं वो। आठ मैच में 212 रन है। इवन स्मॉल लीग में मैंने वीसी ऑप्शंस पर विराट कोहली, रवि बिश्नोई, निकोलस पुरान दिए थे। सो जिसने एटलीस्ट किया होगा इनमें से किसी को भी, पुरान को या बिश्नोई को, तो बहुत अच्छा। मैंने विराट को किया फिर भी बहुत जीता क्योंकि टीम बहुत अच्छी थी। रवि बिश्नोई काम करके गए, ऑफकोर्स हर्षल पटेल, सभी बॉलर लगभग काम करके गए, निकोलस पुरान तो इंपॉर्टेंट थे ही। सो ये चीज़ों का ध्यान दिया करो। डैरन ब्रावो चार मैच में 112 रन किए हैं। बॉलिंग वाइज कुलदीप ने इनको तंग किया है, सो ऑलवेज स्पिनर इनको तंग कर जाते हैं। रवि बिश्नोई देख लो आते ही दो विकेट ले गए। भुवनेश्वर ठीक है, कॉट्रेल ठीक है, दीपक चाहर ने अच्छा किया है। दीपक चाहर का थोड़ा खेलना डाउटफुल है, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखना। पोलार्ड ने पंद्रह में चार और हेडन वॉल्श तीन में दो। अब हम बात करते हैं इंडिया के प्लेयर रोल्स की। अब सबका राइट हैंड कौन है, लेफ्ट हैंड कौन है, विकेट कीपिंग कौन करेगा, क्या रोल है, कौन सी तरह की बॉलिंग है, सबका मैंने यहाँ लिखा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर Ravi Bishnoi as leg spinner आ गए हैं, हालांकि ये ऐसे लेग स्पिनर हैं जो मैक्सिमम गुगलीज डालते हैं। दिस इज वाई इनका लेफ्ट हैंडर्स के आगे रिकॉर्ड बहुत ही तगड़ा है। तो ये बहुत कम लेग स्पिनर्स कर पाते हैं कि लेग स्पिनर होके लेफ्टीज को बहुत अच्छी बॉलिंग करें। सो वो काम रवि बिश्नोई कर सकते हैं। तो ये बंदे को मैचअप से कोई प्रॉब्लम नहीं है, he can do really well, ठीक है। अब आप देखोगे ना तो निकोलस पुरान को इन्होंने शुरुआत में ज़्यादा वाइड वाइड डाली थी, वो दिखाना चाह रहे थे कि आ, मतलब गेंद भी दूर लेके जा रहे थे, उसमें टप्पा खा के बॉल बाहर जा रही थी। आपको याद होगा कितनी गूगलीज डाल रहे थे। सो इंडिया के लिए टॉप स्कोर किया यहाँ रोहित शर्मा ने चालीस के साथ, ईशान किशन ने थोड़ा सा स्लो खेला, बट वो मेरे को लगता है कि एक फेज़ होता है, वो फेज़ से भी निकल जाएंगे। पैंतीस किया, आउट भी नहीं हो रहे थे। विराट कोहली सत्रह, ऋषभ पंत आठ, चौंतीस नबाद। सूर्य कुमार यार इतना फेवरेट प्लेयर सब बन गए हैं, हर मैच में आके भारत को बचा के जाते हैं। चौंतीस नबाद और वेंकटेश अय्यर चौबीस नबाद। ये वही वेंकटेश अय्यर है, मैं पहले मैच से आईपीएल के मेरा उठा के देख लो, कोलकाता का पहला मैच। और ये पहला मैच पता कब खेले हैं, जो सेकंड लेग हुई थी यूएई में, मैं पता कब से बोलता था, मार्च अप्रैल से, कि भैया खिला क्यों नहीं रहे कोलकाता वाले इनको। और खेलते ही देखो क्या लाजवाब खिलाड़ी निकला है, बहुत बढ़िया बल्लेबाज, गेंदबाजी से भी सपोर्ट कर सकता है। हर्षल डेथ बॉलिंग करेंगे, दीपक चाहर बहुत बढ़िया हैं, रवि बिश्नोई है, यूजी चहल है, भुवनेश्वर कुमार है। एक नाराज़गी मुझे है आवेश खान को क्यों नहीं खिला रहे। मैं ये नहीं कह रहा कि आवेश खान मेरे फेवरेट हैं या कुछ ऐसे, हालांकि मुझे पसंद है यार, कह भी दूंगा तो गलत बात नहीं है, बट आवेश खान को खिलाना ज़रूरी है। ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड कप है, आवेश खान ही इंडिया का प्राइम बॉलर बनेगा बुमराह के साथ। जब तक ये समझ नहीं आएगी टीम को तब तक मज़ा नहीं आएगा। Mark my words, Avesh Khan को खेलना ज़रूरी है। आज चले ना चले, वर्ल्ड कप के लिए प्रिपेयर करना पड़ेगा। वहाँ बाउंसी विकेट्स है, वहाँ भुवनेश्वर की स्विंग कम काम आएगी, वहाँ बाउंस काम आएगा जो आवेश खान की पेस में आता है। सो ये चीज़ देख के जानी होगी। इंडिया की बॉलिंग देखोगे, हर्षल पटेल चार ओवर सैंतीस पे दो, अठारहवां ओवर बीसवां ओवर जो प्लेयर कर जाए वो सीवीसी का भी काबिल दावेदार है, ठीक है। डेथ में बॉलिंग आ रही है, काफ़ी लोगों ने वीसी किया भी था, हालांकि इनको लास्ट मैच में दो लकी विकेट्स मिल गए थे, एक तो रोहित शर्मा का तगड़ा कैच था और एक आपको याद होगा आई थिंक दोनों इनकी जो सेकंड और थर्ड और फोर्थ लास्ट फोर्थ ओवर की बॉलिंग थी लास्ट बॉल्स पे आउट हुए थे। रवि बिश्नोई है, बेहतरीन बॉलर, चार और सत्रह पे तो मैन ऑफ द मैच लेके गए। मैं आपको टीम टू में वीसी भी दिए थे, ग्रैंड लीग में बोला था कैप्टन भी करना, लाजवाब खिलाड़ी है भाई, बनेगा ये, मैंने आपको पहले बोल दिया था, इंडिया का प्लेयर है ये। बॉलिंग देख के पता लगता है ये अलग है, बहुत अलग है, ऊपर जाने वाले हैं, भारत के लॉन्ग टाइम के लिए बॉलर रहने वाले हैं। Yuzi Chahal as usual very good, चार और चौंतीस पे एक, ठीक है। भुवनेश्वर चार और इकतीस पे एक, दीपक चाहर तीन और अट्ठाईस पे एक, वेंकटेश अय्यर को एक ओवर डालना पड़ा था, एक ओवर चार पे जीरो, ट्वेल्थ ओवर इन्होंने किया था। सो दोस्तों मेरी वीडियो जो देखता है उसको ये पूरा पता लग जाता है कौन किस स्टेज पे बॉलिंग कर रहा है, ये आपको ग्रैंड लीग में बेहद बड़ी हेल्प करेगा। अब इंडिया के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख रहे थे, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड आपकी स्क्रीन पे है, किसी भी प्लेयर का मिस नहीं किया गया। फॉर एग्जाम्पल आज आपको आवेश खान अगर आते दिख सकते हैं तो आवेश खान ने 48 मैच में पैंसठ विकेट लिया है। दोस्तों एक प्लेयर मैं हमेशा और डिफरेंशियल बताता हूँ, रवि श्रीनिवासन, साई किशोर, तीन करोड़ में आई थिंक गुजरात टाइटन लेके गई है ऑक्शन में, कुछ बात तो हुई, अड़तीस मैच में 43 विकेट, गुड बॉलर, थोड़ा सा बल्ले से भी कंट्रीब्यूट कर ले। दोस्तों अब हम देख रहे हैं वेस्ट इंडीज़ के स्क्वाड रोल्स और उनकी फॉर्म। ये फॉर्म कब की है? सीरीज से पहले की। अब आप देखोगे निकोलस पुरान की फॉर्म अच्छी निकल के आ रही है, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपर है तगड़े, हर मैच में ट्वेंटी प्लस किया था इंग्लैंड के सामने और एक मैच में सेवेंटी भी, एक में सत्ताईस नबाद। इसी प्रकार रोवमैन पॉवेल मैच तो तीन खेले थे लेकिन पैंतीस और एक सौ सात भी किए थे। लास्ट मैच में वेस्ट इंडीज़ ने कुछ अलग ही किया, रोस्टन चेस को टू डाउन भेजा, कोई प्रॉब्लम नहीं है भेजो, लेकिन एटलीस्ट स्ट्राइक तो रोटेट हो, स्ट्राइक भी रोटेट नहीं हुई। फिर अकील हुसैन को भेज दिया, रोवमैन पॉवेल आते ही आउट हो गए। तो नंबर चेंज करना बिल्कुल समझ नहीं आया, रोवमैन पॉवेल को टू डाउन आना चाहिए था, तभी वो उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी इनिंग्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों ये रिसेंट फॉर्म रहा था। लास्ट मैच में आप देखोगे मैंने आपको बताया था काइल मेयर्स आएंगे टॉप पे, डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं। टी टू में हमने सिलेक्ट भी किया था, लेकिन इनकी खास बात क्या है, ये पेसर्स को अच्छा खेलते हैं, स्पिनर्स को उतना नहीं। चकमा दिया चहल ने तो आउट हो गए, हालांकि ये स्पिनर्स को भी मारने ही जाएंगे, ये हिटर हैं, ठीक है। ब्रेंडन किंग किंग की तरह नहीं खेल रहे हैं, आउट हो जाते हैं। भुवनेश्वर ने इनको दो बार टी ट्वेंटीज़ में आउट कर रखा है, तगड़ा मैचअप है। Nicholas Pooran sixty one, Roston Chase चार, रोवमैन पॉवेल दो, कायरन पोलार्ड चौबीस नवाद। तो यही कुछ स्कोरिंग रही थी। It was only Nicholas Pooran who actually looked fluent, और उनका भी एक रवि बिश्नोई ने कैच चहल की बॉल पे बाउंड्री रोप्स पे टच कर दिया था कैच करने के बाद, यानी वो सिक्स में तब्दील हो गया था, अदरवाइज वो भी आउट हो जाते। सो वो हमारे लिए अच्छा था क्योंकि काफ़ी लोग एक्चुअली निकोलस पुरान को लीव करके आए थे। और यहाँ आप देखोगे वेस्ट इंडीज़ की बॉलिंग, जेसन होल्डर के बिना इनकी बॉलिंग फीकी है, लग ही नहीं रहा था कोई विकेट टेकर। ठीक है, रोस्टन चेज ने बहुत बढ़िया बॉलिंग करी है, एग्री, चार ओवर चौदह पे दो, छठा आठवां दसवां बारहवां ओवर। कॉट्रेल चार ओवर पैंतीस पे एक, फेबियन एलन लगभग दो ओवर तेईस पे एक, अकेल हुसैन चार ओवर चौंतीस पे जीरो, रोमारियो शेफर्ड तीन ओवर चौबीस पे जीरो, ओडियंस में दो ओवर इकतीस पे जीरो। मुझे समझ नहीं आया होल्डर भैया की जय क्यों नहीं होने दी इन्होंने। होल्डर भैया को खिलाना चाहिए, होल्डर बाबा बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं, बहुत अच्छी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। इनके मेन लीड विकेट टेकर, यार आप इनकी फॉर्म ही देख लो, मैं ऐसी ही थोड़ी बोल रहा हूँ, पाँच विकेट, छत्तीस प्लस तीन विकेट, वन विकेट, ये इंग्लैंड के सामने तगड़ा खेल के आए हैं।
So this is very disappointing कि वेस्ट इंडीज़ ने अपने मेन बॉलर को ही बाहर बिठा दिया और इनकी सिलेक्शन मुझे कभी समझ आती भी नहीं है, ठीक है। ये किंग ने स्कोरिंग मुझे नहीं याद लास्ट टाइम कब करी थी, मैं ये नहीं कह रहा अच्छे प्लेयर नहीं है, लेकिन इतने सारे आप पास ऑप्शन है लेकिन आप ट्राई नहीं करोगे। फॉर एग्जाम्पल इनके पास नकुरमा बॉनर थे, इन्होंने उनको भी ट्राई नहीं किया ओडीआई सीरीज़ में, टी ट्वेंटी में नहीं है अब तो वो जा चुके हैं, बारबाडोस के लिए खेल रहे हैं। बारबाडोस का मैच अभी चल रहा है, आपको टेस्ट मैच अगर पता हो वेस्ट इंडीज़ में। तो यहाँ पे आपको बता दूँ वेस्ट इंडीज़ के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो हैं, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड मैंने लिखा हुआ है। होल्डर एक सौ बासठ मैच में चौदह सौ रन, एक सौ तिरपन विकेटें, फिर भी इनको खिलाना नहीं है तो क्या फ़ायदा, ठीक है। बाकी काइल मायर्स का भी रिकॉर्ड ठीक है, आपने देखा लास्ट मैच में रन भी कर दिए। So this is full scenario, आप किसी का भी रिकॉर्ड देख सकते हो। Now let's consider some matchups. Matchups में मैंने सारे अपडेट कर दिए आफ्टर फर्स्ट मैच। तो जहां मैच वन लिखा है मतलब उन्होंने विकेट ली थी रोहित की, जिसे रोस्टन चेस ने दो गेंद डाली और विकेट भी निकाल के गए। वैसे पोलार्ड ने इनको तीन बार आउट किया और होल्डर ने भी एक बार आउट किया है। ईशान किशन रोस्टन चेस पे आउट हुए, बाकियों के आगे ठीक खेले थे, रोस्टन पे काफ़ी स्लो। विराट कोहली लास्ट मैच पे फेबियन एलन पे आउट हुए, हालांकि इनको होल्डर ने दो बार, कॉट्रल ने तीन बार, पोलार्ड ने भी तीन बार आउट किया हुआ है। पंत साहब को पोलार्ड ने एक बार और कॉट्रल ने दो बार। और यहाँ पे मैच वन भी डाल देते हैं। ये मैच वन पता है क्यों डाला है, क्योंकि लास्ट मैच में कॉट्रल ने ही आउट किया है ऋषभ पंत को। सूर्य कुमार साहब होल्डर के आगे दो एक बार आउट है, दो बार फेबियन एलन के आगे आउट हुए इसी सीरीज में वनडे में, लेकिन टी ट्वेंटी में नहीं आउट हुए, ठीक है। यानी कि देखो चार में से अभी तक जो चार मैचेस हुए हैं, तीन ओडीआई और एक टी ट्वेंटी, दो बार नॉट आउट गए हैं सूर्य कुमार और दो बार आउट हुए हैं फेबियन एलन पे, ठीक है। सो और किसी ने इनको आउट नहीं किया अभी तक। वेस्ट इंडीज़ के बल्लेबाजों में काइल मेयर्स लास्ट मैच में यूजी चहल पे गए, तो मैंने वो मैच आपको लिख के दिया, ये पिछले मैच का ही है। भुवनेश्वर कुमार ने दो बार ब्रेंडन किंग को आउट किया including last match. Nicholas Pooran Deepak Chahar पे दो बार विकेट है, लेकिन लास्ट मैच में इनको हर्षल पटेल आउट करके गए, ठीक है। सो रोवमैन पॉवेल यहाँ पे बिश्नोई के आगे आउट हुए पहले ही मैच में जो बिश्नोई खेल रहे थे उसमें कुलदीप यादव ने भी इनको आउट किया। सो रिस्ट स्पिन इनको थोड़ा तंग करता है, हालांकि उन्होंने स्पिन पे बहुत काम किया है। और अगर आप देखोगे ना, उन्होंने एक पैडल स्वीप मारा था बिश्नोई को जो ऑलमोस्ट चौका गया था, गया नहीं था, दो ही रन हुए थे बट ऑलमोस्ट पहुंच गया था बाउंड्री तक। अच्छा शॉट था और एक लॉन्ग ऑन पे इन्होंने शॉट मारा था, यानी ये स्पिन रीड कर पा रहे थे एटलीस्ट। सो ये पॉवेल का एक मैंने फैक्टर नोटिस किया। बाकी यूजी चहल है, इन्होंने पांच बार कायरन पोलार्ड को आउट किया, हर्षल पटेल ने दो बार आउट किया है, ठीक है। जेसन होल्डर को खिला नहीं रहे, आउट किया हुआ ठाकुर ने भी, हर्षल ने भी और इवन कुलदीप ने। फेबियन एलन यूजी चहल पे आउट हुए हैं, ये ओडीआई का ही ओनली फेस ऑफ है और कुलदीप यादव के आगे दो बार आउट हुए हैं। चलिए अब हम टीम करने चलते हैं। तो दोस्तों आज भी मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम यहाँ पे टेन विनर्स निकालने वाले हैं, कोई दस लोग विनर बनेंगे जिनको टू फिफ्टी रुपीज़ उनके वॉलेट में डाल दिए जाएंगे मेरे द्वारा। सो यहाँ पे आपके लिए मैंने वीडियो का लिंक डाल दिया है, जिस वीडियो पे ये गिव अवे था वो पिछला इंडिया वेस्ट इंडीज़ का मैच था फर्स्ट टी ट्वेंटी, उसका लिंक मैंने पेस्ट कर दिया है। टोटल एट फिफ्टीन कमेंट्स ऐसे आए हैं जो कि यहाँ पे एलिजिबल हैं, जिन्होंने वीडियो लाइक करी है, कमेंट किया है और ऑब्वियसली अब देखते हैं कि कौन विनर बनते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम स्टार्ट पे क्लिक कर लेते हैं, देखते हैं कौन बनता है आप में से गिव अवे विनर। तो पहले विनर जो बन के आए हैं उन्होंने तो भैया फैंटेसी नेम ही नहीं डाला यार। यार ये करते क्यों, जब मैं कर रहा हूँ गिव अवे नाम भी आ रहा है, अपना नाम तो लिखना चाहिए ना। अब चलिए दूसरा विनर निकालते हैं, मतलब गिने ये पहले ही जाएंगे ना ही इन्होंने अपना फैंटेसी नेम लिखा है, अब पता नहीं क्यों नहीं लिख रहे हैं।
ना ये आकाश भैया ने लिखा है तो भाई अब मेरे साथ ऐसे बहुत करते हो आप। सो, केशव मिश्रा ने चलो कुछ नहीं लिखा, लेकिन एटलीस्ट फैंटेसी नेम तो लिखा। दिल्ली पच्चीस है पहले विनर यहाँ से। दूसरे विनर बने हैं हर्षित, थर्ड विनर बने हैं देवराज रॉय, फोर्थ विनर बने हैं स्ट्रीट फुटबॉलर, फिफ्थ विनर बने हैं जिनका नाम है रजत, छठे विनर बने हैं खुर्शीद अंसारी, सेवेंथ विनर बने हैं शुभम राठौड़, एट्थ विनर बने हैं सुभादीप कमिला, जो कह रहे हैं you are the best analyst in fantasy but you don't select my name in a give away winner. Subhadeep भैया मैं कोई सिलेक्ट नहीं करता। अब देखो 815 लोग हैं, उनमें से ये खुद 10 लोग उठाएगा, तो अब यकीन मानिए 800 लोग हार रहे हैं लेकिन 10 लोग जीत रहे हैं। सो मैं तो यही कोशिश कर रहा हूँ जितने ज़्यादा विनर हो रेगुलरली निकालूँ। आज आपका नाम आ गया तो देखो आपका कमेंट भी हाईलाइट हो गया। सो कोई अगर ऐसा और है जो ये फील करता है, भाई मैं बहुत जेन्युइनली गिव अवे करता हूँ, और जितना आप सपोर्ट करोगे ना, जितना आप लाइक कमेंट करोगे, वीडियो पे व्यूज़ जितने आएंगे उतना ही ये गिव अवे बढ़ेगा। और यकीन मानिए मैं चाहता हूँ कि बहुत बड़े बड़े गिव अवे करूँ आपके लिए, ठीक है। आई थिंक नाइन्थ विनर हैं दीपांशु प्रजापति। मेरा अगर नंबर थोड़ा सा इधर उधर हो गया है तो ये नाइन्थ विनर है मेरे अकॉर्डिंग तो। सो, इनका जो नाम है सीनियर्स, और इन्होंने कमेंट भी बहुत अच्छा किया, आप खुद से टीम बनानी सीख गए हैं, जो मेरा मकसद रहा है शुरू से कि आप खुद से करिए, और बॉलर्स लेना आ गया है, बहुत बढ़िया लगा दीपांशु प्रजापति, अब तो आप खुद भी सीनियर बन गए हैं। लास्ट विनर हमारे बने हैं अली राजा। तो अगर बाई चांस कोई विनर मुझसे कम रह गया या नाइन विनर रह गया तो एक एक्स्ट्रा अनाउंस कर दूंगा मैं बाद में, बट ये सभी विनर्स हैं अभी के लिए। सबके एक्स वाइस वॉलेट में टू फिफ्टी रुपीज़ ऐड कर दिए जाएंगे जिन्होंने अपना फैंटेसी ने मेंशन किया है और जो हमारे कोड से हैं। वैसे मैंने चेक कर लिया already are with our code, so congratulations to everybody. दोस्तों आप भी ऐसे जीतना चाहते हैं तो इस वीडियो में पांच विनर्स पिक होंगे जिनके फाइव हंड्रेड रुपीज़ बनने वाले हैं। सो यहाँ पे भी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का गिव अवे है, लेकिन ढाई सौ की बजाय पाँच सौ रुपये मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो को आप देख रहे हो तो कमेंट करो अपना फैंटेसी नेम, जो भी आप कमेंट करना चाहो उसके साथ साथ, जैसे इन भाई ने डाला है एफ एन, ऐसे करके आप डाल सकते हो। चलो अब हम मैच पे चलते हैं और टीम करते हैं। सो, दोस्तों एक रिमाइंडर देना चाहूँगा, जो लोग टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन या टॉप के कमेंट से जुड़ सकते हैं। साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा वहाँ मेरी risky mini grand league team भी आपको मिल जाएगी। सो ज़रूर आप टेलीग्राम में जुड़ जाएं वीडियो के डिस्क्रिप्शन या टॉप के कमेंट से, और यूट्यूब पर सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अभी दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करते हैं। यहाँ पर हमारे पास प्लेयर्स तो बहुत हैं, शाई होप खेल नहीं रहे तो उनसे होप नहीं कर सकते, पंत खेल रहे हैं, ठीक है, ईशान किशन खेल रहे हैं, निकोलस पुरान। निकोलस पुरान आपको विकेट कीपिंग भी दे रहे हैं, बल्लेबाजी भी दे रहे हैं, जबकि ईशान किशन आपको केवल ओपनिंग दे रहे हैं। विकेट कीपिंग कौन करेंगे? ऋषभ पंत। देखो तीनों ही बल्लेबाज बहुत तगड़े हैं, लेकिन निकोलस पुरान की आपको बल्लेबाजी भी आती पक्की है, आपको विकेट कीपिंग भी करके दे रहे हैं, तो मेरी number one choice like last match वही रहेंगे, ठीक है।
पिछले मैच में हम किशन भी लेके गए थे, लेकिन आज हम सोचने वाले हैं थोड़ा, ठीक है। सो बल्लेबाजी में मैंने यहाँ रोहित शर्मा को लिया है, as usual he is great at Eden Gardens और ओपनिंग पे बहुत सॉलिड फाउंडेशन लेकर रहे हैं इंडिया के लिए, बहुत तगड़ा खेल रहे हैं। कैप्टनशिप से मैं बहुत ही खुश हूँ जिस हिसाब से उन्होंने कैप्टनसी करी है, रिव्यूज़ लिए, अपने बॉलर्स को बैक किया है। ईशान किशन थोड़ा स्लो खेले थे, पूरा मैच के बाद उनको समझा रहे थे एक बड़े भाई की तरह। I do like him as a captain, I really think कि बहुत अच्छा इंडिया कर सकती है इनके अंडर। होपफुली रोहित शर्मा कुछ और बढ़िया करके दे आपको, ठीक है। देन दोस्तों रोहित को कैप्टन करने का हमने लास्ट टाइम सोचा था, कैप्टन किया भी था, आज करना कि नहीं आगे देखेंगे कैप्टनसी टाइम पे। फॉर द टाइमिंग या सूर्य कुमार यादव है जो अगर पहले भारत बल्लेबाजी करेगा तो लगभग आपकी टीम में ना 90% हम लेके चलेंगे क्योंकि ज़रूरी हो जाते हैं, लेकिन अगर बाद में करेंगे तो हमें सोचना रहेगा। विराट कोहली को मैंने नेक्स्ट लिया है, विराट कोहली वन डाउन पे आएंगे। अब मान लेते हैं इंडिया को टारगेट ही 140 मिलता है, सो उस केस में विराट, रोहित, ईशान ही सारा चेस कर जाएंगे लगभग, उसकी वजह से मैंने इनको लिया। टू डाउन पे भी ऋषभ पंत अगर आ रहे हैं एज यूजुअल जैसे लास्ट मैच में आए थे, तो कहीं ना कहीं सूर्या का ऑर्डर नीचे हो जाता है। Having said that Surya catching positions में रहते हैं। इवन विराट कोहली अब आपको लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ पे दिख रहे हैं फील्डिंग करते हुए, जो बहुत अजीब लगता है बिकॉज कैप्टन के टाइम पे ज़्यादातर कवर पे रहते थे। This is important to tell you that ये जो फाइनल प्लेयर है बल्लेबाज, ये सिचुएशनल है। अगर इंडिया टॉस जीत के बल्लेबाजी करती है, या मतलब देखो जो भी टॉस जीतेगा मोस्ट लाइकली बॉलिंग लेगा, इतना ड्यू है। अगर इंडिया की पहले बल्लेबाजी आती है सो सूर्या बिकम्स इंपॉर्टेंट, अगर बल्लेबाजी नहीं आती तो मैं किसी और को लूंगा। इस केस में जैसे मैंने अभी रोवमैन पॉवेल को पिक किया हुआ है, आप लोग काइल मायर्स को भी ले सकते हो, ओपनिंग पे हैं, अब ज़्यादा लोग लेंगे लास्ट मैच देखने पे, हालांकि काफ़ी एजेस लग के चौके गए थे इनके, तो ये भी चीज़ देखने वाली है। ब्रैंडन किंग भी एक ऑप्शन है, आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग में अगर इनमें से कोई खेल ही नहीं रहा तो मतलब नीचे वाले प्लेयर्स तो कोई मतलब नहीं बनता डिस्कशन का। हालांकि शाहरुख खान फिनिशर हैं, ऋतुराज गायकवाड़ ओपनर है, श्रेयस अय्यर मिडिल ऑर्डर के प्लेयर हैं, ठीक है, सभी के सभी अच्छे हैं। डैरन ब्रावो देखो मेरे को गुस्से से देख रहे हैं, आप भी मिडिल ऑर्डर के प्लेयर हो, बुरा क्यों मान रहे हो, ठीक है, डैरन ब्रावो का भी बता दिया। यहाँ दोस्तों ऑलराउंडर्स की बात करें, रोस्टन चेज है, ऐसे लग रहा है मुंह में रसगुल्ला है जैसे कुछ खा रहे हो, लेकिन वो खुश हो गए क्योंकि बॉलिंग बहुत उनकी अच्छी रही थी और रसीली रही थी। अब ये आप देखोगे अगर जो विकेट थी उस पर इनको बहुत स्पिन मिल रहा था और ये इन्होंने बहुत समझदारी से एक लाइन लेंथ पकड़ के बॉलिंग करी थी, ईशान किशन को तो तंग कर दिया था और रिवॉर्ड इनको मिला, रोहित की भी विकेट, ईशान की भी विकेट, आपको पता है ईशान जाते जाते देखे गए थे, लास्ट बॉल थी इनकी रोस्टन चेज के स्पेल की। सो चेज बिकम्स इंपॉर्टेंट, ठीक है। और यही मुझे लग भी रहा था कि विराट को भी अंडू कर गया, क्योंकि विराट एक्चुअली आउट तो फेबियन पे हुए, लेकिन विराट की स्ट्रेंथ है स्ट्राइक रोटेशन, और स्ट्राइक रोटेट नहीं हो रहा था तो विराट थोड़े इरिटेट से होते लग रहे थे। सो कहीं ना कहीं वो एक प्रॉब्लम आ रही है अभी इनको। सूर्य कुमार अगर खेलेगा ना विराट कोहली के साथ तो विराट कोहली जम के परफॉर्म करेंगे, ध्यान रखना, क्योंकि उनको स्ट्राइक रोटेशन भरपूर मिलेगी। सो दोस्तों यहाँ रोस्टन चेस हो गया, ठीक है। ऑलराउंडर्स में आपके पास कायरन पोलार्ड, ये मेरे को थोड़ा सा डर लगता है, मेरे को हर बार कायरन पोलार्ड से थोड़ा डर लगता है, मुझे उन्होंने बहुत जिताया।
मैं आपको बता दूं कि सीपीएल का एक मैच था, इनका 10 परसेंट बारह परसेंट सिलेक्शन था। आप सोचोगे सीपीएल में क्यों इनको कोई इतना नहीं ले रहा था, ना ये गेंदबाजी कर रहे थे, बल्लेबाजी फोर डाउन पे आते थे, ट्रिनिडैड के ओपनर्स ही सब मैच जिताई जा रहे थे, लैंडल सिमंस, कॉलिन मनरो और भी दो तीन उनके ऊपर टॉप पे अच्छे प्लेयर थे। मैंने बैक किया था कैप्टन और इन्होंने सत्तर अस्सी मारे थे अकेले आके, और मतलब ज़्यादा गेंद भी नहीं थी इस कुछ बॉल में। सो दोस्तों पोलार्ड ने मेरे को बहुत जिताया है। फर्स्ट मैंने इनको जब देखा था ट्रिनिडैड की रेड स्टील टीम होती थी चैंपियंस लीग में, वहाँ तगड़ा खेले थे न्यू साउथ वेल्स के आगे, हेनरी कीस को चौके छक्के लगाए थे, मेरे को याद है आज भी। अठारह गेंद में चौवन चाहिए थे और इन्होंने अपनी टीम को जिताया था। लेकिन आज की डेट में पोलार्ड को मैं टीम में नहीं ले रहा, तो देखो यही पोलार्ड मुझे कैसे घूर रहे हैं। वो चाहते हैं कि मैं उनको टीम में लूँ, लेकिन पोलार्ड भाई आप बॉलिंग करो मैं पक्का लूँगा, लेकिन अभी आप बॉलिंग तो कर नहीं रहे हो। सो मैं अभी वेट करता हूँ, मैं अभी देखता हूँ चॉइसेस क्या हैं, ठीक है। वेंकटेश अय्यर इंडिया के लिए नीचे आ रहे हैं, बॉलिंग में कम ओवर डाल रहे हैं, इसलिए मैं सिलेक्ट नहीं कर रहा। फेबियन एलन है, स्पिन हो सकती है तो यहाँ हमेशा की तरह इनको कुछ और मिल जाएंगे। हालांकि पोलार्ड से ज़्यादा पुरान ने इनको सीरीज़ में अच्छे से यूज़ किया है, पोलार्ड जिस मैचेस में खेले हैं उन्होंने फेबियन को अच्छे से यूज़ नहीं किया। होल्डर की I expect come back, मुझे लगता है कि ये टीम में आएंगे, हंड्रेड परसेंट हमारी टीम में वापस आएंगे। होल्डर बाबा की जय, ठीक है। रोमारियो शेफर्ड है, मीडियम पेस बहुत बढ़िया करते हैं होल्डर की तरह, लेकिन होल्डर ज़्यादा अच्छे हैं, ये मैं बार बार बोल रहा हूँ। शेफर्ड भी कुछ रन्स कर सकते हैं, मौका इनको मिले तो ना, मौका ही नहीं मिला इनको लास्ट मैच में। बॉलिंग में मेरे पास इंडिया के जो मैंने चार बॉलर लिए थे, हर्षल, बिश्नोई, चाहर, चाहल, चारों को मुझे लेना है, विकेट टेकर है, वेस्ट इंडीज विकेट देती है, चारों को मैं लेके चला हूँ। नाउ अगर तो दोस्तों यहाँ आवेश खान खेलेंगे तो मैं आवेश खान को, या अगर सिराज खेलेंगे उनको पिक कर लूँगा, लेकिन अगर भुवनेश्वर ही कंटिन्यू करते हैं फिर मैं यहाँ पे ईशान किशन को ले लूँगा, जैसा मैंने अभी कर लिया है। अभी दोस्तों हमारे पास एक ऑप्शन है वेस्ट इंडीज़ से, या तो ओडियन स्मिथ को लें जो कि दो ओवर भी किए, रन्स भी कर सकते हैं, या कॉट्रेल को लें, या अकील हुसैन को लें, या कायरन पोलार्ड को। इससे पहले पोलार्ड मुझे गुस्सा करे, मैं पोलार्ड को टीम में पिक कर लिया है। ऑप्शंस बहुत सारी हैं, लेकिन एज जैसे मैंने आपको बताया एज यूजुअल, अगर हर्षल पटेल या कोई भी प्लेयर नहीं खेलता, जो भी इंडिया का फास्ट बॉलर आ रहा है, चेंज हो रहा है, जैसे दीपक चाहर और वेंकटेश अय्यर को थोड़ा सा आपको पता है फील्डिंग के टाइम पे प्रॉब्लम आया था, दीपक बाहर चले गए थे, वेंकटेश बल्लेबाजी करने आए थे, तो उम्मीद तो है कि दोनों खेलेंगे, लेकिन in case of any change हम टीम में बदलाव कर लेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पहले आपको बता दूं, होल्डर खेलते हैं तो पोलार्ड की जगह मेरी टीम में होल्डर आ जाएंगे। अभी दोस्तों मैंने अपनी कैप्टनसी यहाँ रोहित शर्मा को दी है और वाइस कैप्टनसी में सोच रहा था हर्षल पटेल या रवि बिश्नोई। अभी के लिए मैंने अपनी वाइस कैप्टनसी यहाँ हर्षल पटेल को दी है। सो ये मेरा कॉम्बिनेशन है, Rohit captaincy and vice captaincy Harshal, क्योंकि हर्षल डेथ बॉलिंग करते हैं। लेकिन मान लेते हैं भारत की बाद में बॉलिंग है, उस केस में मैं बिश्नोई को भी वीसी कर सकता हूँ। ये गीली गेंद से भी अच्छी बॉलिंग कर लेंगे, मैं आप ध्यान रखना, क्योंकि देखो ड्यू बहुत जम के आने वाली है। लास्ट मैच अगर आपने देखा था पोलार्ड अंपायर से ही बोली जा रहे थे बॉल बदल दो भाई, अंपायर कह रहे थे सॉरी भैया, तो इसीलिए पोलार्ड और गुस्से में है, ठीक है। पहले से पहले मैच में जाके हमने बात करी थी इनसे, देख लो उतना गुस्से में नहीं थे, अब ज़्यादा गुस्से में। सो ये सी वी सी की बात जो हम कर रहे हैं उसमें मैंने रोहित को कैप्टनसी दी है और यहाँ सिचुएशनल रहेगा वीसी हमारा हर्षल पटेल, बिश्नोई या अगर और कोई करना हुआ जैसे विराट कोहली, तो ये हम चीज़ बाद में ही देखेंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो से आपको कुछ हेल्प हुई, कुछ सीखने को मिला, और ये वीडियो से उम्मीद करूँगा कि आपकी टीम बनाने में, टीम क्रिएशन में कुछ हेल्प ज़रूर हो पाएगी। टीम कॉपी करना कभी भी इंकरेज यहाँ पे नहीं किया जाता।
बी अ टीम बिल्डर, अपने टीम के खुद मास्टर बनना यहाँ पे सिखाया जाता है। लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और टॉप के कमेंट में हमारे टेलीग्राम का मिल जाएगा। और यूट्यूब पे एक शुभारंभ कर जाओ सब्सक्राइब की, जल्दी से सब्सक्राइब करके चले जाओ, क्योंकि अब आए हो आप काम की जगह, अब आए हो तो काम कर लो सब्सक्राइब का। चलिए मिलता हूँ अगली वीडियो में।